प्राचीन काल में एक सेठ जी के सात पुत्र थे। सातों के विवाह हो चुके थे। सबसे छोटे पुत्र की पत्नी श्रेष्ठ चरित्र की थी। एक दिन बड़ी बहू ने घर लीपने को पीली मिट्टी लाने के लिए सभी बहुओं को साथ चलने को कहा तो सभी धलिया और खुरपी लेकर मिट्टी खोदने चली गई। तभी वहाँ एक सर्प निकला जिसे बड़ी बहू खुरपी से मारने लगी। यह देखकर छोटी बहू ने उसे रोकते हुए कहा, दीदी इसे मत मारो, यह बेचारा निरपराध है। यह सुनकर बड़ी बहू ने उसे नहीं मारा। तब सर्प एक ओर जा बैठा। तब छोटी बहू ने उसे कहा, हम अभी लौट कर आते हैं, तुम यहाँ से जाना मत। यह कहकर वह सबके साथ मिट्टी लेकर घर चली गई। वहाँ कामकाज में फंसकर सर्प से जो वादा किया था वह उसे भूल गई। उसे दूसरे दिन वह बात याद आई तो सबको साथ लेकर वहाँ पहुँची और सर्प को एक स्थान पर बैठा देखकर बोली, सर्प भैया नमस्कार।
तू भैया कह रही है इसलिए तुझे छोड़ देता हूँ, नहीं तो तुझे अभी डस लेता।
भैया मुझसे भूल हो गई, उसकी क्षमा मांगती हूँ।
अच्छा, तू आज से मेरी बहन हुई और मैं तेरा भाई हुआ, तुझे जो मांगना हो मांग ले।
भैया मेरा कोई नहीं है, अच्छा हुआ जो तू मेरा भाई बन गया। कुछ दिन व्यतीत होने पर वह सर्प मनुष्य का रूप लेकर उसके घर आया और बोला कि मेरी बहन को भेज दो। सबने कहा कि इसके तो कोई भाई बहन नहीं था। तो वह बोला,
मैं दूर के रिश्ते में इसका भाई हूँ, बचपन में ही बाहर चला गया था।
उसके विश्वास दिलाने पर घर के लोगों ने छोटी बहू को उसके साथ भेज दिया। उसने मार्ग में बताया कि
मैं वही सर्प हूँ, इसलिए तू डरना नहीं। इसलिए जहाँ चलने में कठिन हो वहाँ मेरी पूंछ पकड़ लेना।
और छोटी बहू ने उसके कहने के अनुसार ही किया और उसके घर पहुंच गई। वहां के धन ऐश्वर्य देखकर वह चकित हो गई। एक दिन सर्प की माता ने उससे कहा, मैं एक काम से बाहर जा रही हूँ, तू अपने भाई को ठंडा दूध पिला देना। उसे यह बात ध्यान न रही और उसने गर्म दूध पिला दिया, जिससे उसका मुंह जल गया। यह देखकर सर्प की माता बहुत क्रोधित हुई, परंतु सर्प के समझाने पर वह शांत हो गई। तब सर्प ने कहा कि
बहन को अब उसके घर भेजना चाहिए।
तब सर्प और उसके पिता ने उसे बहुत सा सोना चांदी जवाहरात वस्त्र देकर उसे घर से विदा किया। इतना ढेर सारा धन देखकर बड़ी बहू ने ईर्ष्या से कहा, भाई तो बड़ा धनवान है, तुझे तो उससे और भी धन लाना चाहिए था। सर्प ने जब यह वचन सुना तो सब वस्तुएं सोने की लाकर दे दी। यह देखकर बड़ी बहू ने कहा, इन्हें झाड़ने में झाड़ू भी सोने का चाहिए।
तब सर्प ने झाड़ू भी सोने की लाकर रख दी। सर्प ने छोटी बहू को हीरा मणियों का एक अद्भुत हार दिया। उसकी प्रशंसा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली, सेठ जी की छोटी बहू का हार यहाँ आना चाहिए। राजा ने मंत्री को हुक्म दिया कि वह उस हार को लेकर शीघ्र उपस्थित हो। मंत्री ने सेठ जी से जाकर कहा, महारानी छोटी बहू का हार पहनना चाहती है, वह उससे लेकर मुझे दे दो। सेठ जी ने डर के कारण छोटी बहू का हार मांगकर उसे दे दिया। छोटी बहू को यह बहुत ही बुरा लगा। उसने अपने सर्प भाई को याद किया और आने की प्रार्थना की। यह रानी ने हार छीन लिया है, तुम कुछ ऐसा करो कि जब वह हार उसके गले में रहे तब तक वे सर्प बन जाए और जब वह मुझे लौटा दे तो वह हीरा और मणियों का हो जाए। सर्प ने ठीक वैसा ही किया। जैसे ही रानी ने हार पहना वैसे ही वह सर्प बन गया। यह देखकर रानी चीख पड़ी और रोने लगी। यह सब देखकर राजा ने सेठ के पास खबर भेज दी, छोटी बहू को तुरंत भेजो। सेठ जी डर गए, न जाने राजा अब क्या करेगा। वे स्वयं छोटी बहू के साथ उपस्थित हुए। राजा ने छोटी बहू को पूछा, तुम क्या जादू करती हो? मैं तुम्हें दंड दूंगा। छोटी बहू बोली, राजन मुझे क्षमा कीजिए, यह हार ही ऐसा है कि मेरे गले में हीरा और मणियों का रहता है और दूसरे के गले में सर्प बन जाता है। यह सुनकर राजा ने वह सर्प बना हुआ हार उसे देकर कहा,
अभी पहन कर दिखाओ।
छोटी बहू ने जैसे ही उसे अपने गले में पहना वह हीरो और मणियों का हो गया। यह देखकर राजा को उसकी बात पर विश्वास हो गया और उसने प्रसन्न होकर उसे बहुत सी मुद्राएं और पुरस्कार दिया। छोटी बहू अपने हार और धन लेकर घर लौटी। उसके धन को देखकर बड़ी बहू ने ईर्ष्या के कारण उसके पति को सिखाया कि छोटी बहू के पास कहीं से धन आया है। यह सुनकर उसके पति ने अपनी पत्नी को बुलाकर कहा,
ठीक ठीक बता कि यह धन तुझे कौन देता है?
तब वह सर्प को याद करने लगी। उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा,
यदि मेरे धर्म बहन के चरित्र पर कोई संदेह प्रकट करेगा तो मैं उसे खा लूंगा।
यह सुनकर छोटी बहू का पति बहुत प्रसन्न हुआ और उसने सर्प देवता का बड़ा सत्कार किया। उसी दिन से नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है और सभी स्त्रियां सर्प को भाई मानकर उसकी पूजा करती हैं।